Hello guys, I welcome you all to this channel. जैसे कि आपको पता है 14 नवंबर 2021 को CDS का एग्जाम संपन्न हुआ था। उसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे, एनालिसिस कर रहे थे पेपर्स का। पहले मैं इंग्लिश का एनालिसिस लेके आया था, तीन पार्ट्स में लेके आया था, उसको जाकर के आप जरूर देखना, उससे आपको काफी लर्निंग्स मिल सकती है। अब हम लोग जीएस का कर रहे हैं और जीएस में कल, अ, विक्रम सर ने पॉलिटी सेक्शन इसमें कवर किया था और आज मैं कर रहा हूँ Geography का सेक्शन। वीडियो काफी लंबा हो जाता है डीप एनालिसिस में, इसलिए इसको हम जल्दी जल्दी शुरू करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या दिखाई दे रहा है? पहला क्वेश्चन ये बोलता है कि D performs her train journey by the shortest route from Bengaluru to New Delhi, which one of the following rivers will she not cross while performing the journey. ये बोल रहे हैं कि जो जर्नी करी डी ने वो बेंगलुरु से करी है दिल्ली की तरफ, तो जब वो डे-, दिल्ली की तरफ जाता है या जाती है, अ, बेंगलुरु से, तो कौन सी रिवर वो क्रॉस नहीं करेगी अगर शॉर्टेस्ट रूट से जाती है। ये जो क्वेश्चन का आप पैटर्न देख रहे हैं ये यूपीएससी सिविल सर्विसेज का पैटर्न है। हालाँकि क्वेश्चन ईजी है लेकिन पैटर्न ये सेम वही लिया गया है। तो आप देखिए क्या, कौन कौन सी नदी वहां पे नहीं पड़ेंगी आपको ये बताना है। देखिए आपको पता होगा नर्मदा कहाँ बहती है, अमरकंटक से निकलती है मध्य प्रदेश में। तो जब जाहिर सी बात है जब बेंगलुरु से जाएंगे दिल्ली की तरफ तो, अ, बेंगलुरु से वहां से होते हुए जाएंगे मध्य प्रदेश से, तो ये इसका आंसर नहीं हो सकता है। गोदावरी आपको पता है क्या कहलाती है, दक्षिण गंगा कहलाती है। ठीक है, गोदावरी भी इसका आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ये भी साउथ में बेंगलुरु के ऊपर है, और कृष्णा भी इसका आंसर नहीं हो सकता है। देखिए मैं इन तीनों, ये कहाँ से बहती है, नासिक से बहती है। इसको मैं आपको मैप पे दिखा देता हूँ, एक मैप मेरे पास छोटा सा है, उसको उस पर आपको दिखा देता हूँ, आपको समझ आ जाएगा कि ये कहाँ कहाँ से ये होता है। ठीक है, देखिए ये आपके सामने रिवर का मैप है, I think clear दिख रहा होगा या नहीं दिख रहा है I don't know, लेकिन जैसा भी है खैर, अ, मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ साइड में। यहाँ पे आपका क्या बह रही है, कृष्णा नदी है, अगर आपको दिख रहा होगा तो ये कृष्णा नदी है यहाँ पे। इसके ऊपर एक गोदावरी है, ठीक है, गोदावरी जो जिसको हम दक्षिण गंगा बोलते हैं, और यहाँ पे है नर्मदा। ठीक है, कृष्णा, गोदावरी और नर्मदा, और आपका जो बेंगलुरु है वो यहाँ कहीं है। तो देखिए दिल्ली जाना है तो दिल्ली इस जगह पे है, और दिल्ली के राइट साइड में अगर आप आएंगे तो यहाँ पे है यमुना नदी, तो वो यमुना नदी को क्रॉस नहीं करेगी। ठीक है, वो किसको क्रॉस नहीं करेगी, यमुना नदी को। ये इसका आंसर हो जाना था कि वो कौन सी नदी क्रॉस नहीं करेगी, वो यमुना नदी क्रॉस नहीं करेगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, सॉरी बी इसका आंसर हो जाएगा। अ, तो देखिए यमुना जो नदी है वो हमारी जो नदी गंगा बहती है, गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है जो राइट साइड से आती है। ठीक है, ये कौन सी नदी है, यमुना नदी है, और यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, गंगा नदी निकलती है गंगा नदी गंगोत्री ग्लेशियर से। और आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि जो गंगा नदी है वो कहाँ पे से गंगा कहलाती है, क्योंकि जो ग्लेशियर से निकलती है वो एक एक्चुअल में गंगा नहीं है, गंगा नाम इसका बाद में पड़ता है। आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि कौन सी जगह है जहां से इसका नाम गंगा पड़ता है। हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Identify the state on the basis of the following characteristics. Uh, Tropic of Cancer passed through the state. देखिए ये तीन आपको स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इन तीन स्टेटमेंट के आधार पर बताना है कि इन चारों में से कौन से स्टेट की बात की जा रही है। सबसे पहला स्टेटमेंट क्या है, Tropic of Cancer passed through the state. इस, जो, जो भी स्टेट इसका जो भी आंसर है उस स्टेट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाती है। आपको पता होना चाहिए भारत में आठ स्टेट है जहां से कर्क रेखा गुजरती है, यानी कि उन आठों में से एक है, ठीक है। The state has more north south extension, उसका नॉर्थ साउथ विस्तार ऐसी अगर कर्क रेखा है तो ऊपर भी है और नीचे भी है उसके, ठीक है। The state has international border with Bangladesh and Myanmar. ये जो पॉइंट है एक बहुत मेन पॉइंट है कि उसका जो बॉर्डर है बांग्लादेश और म्यांमार दोनों के साथ लगता है। अब मेरे पास अभी मैप नहीं है तो मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा, तो मैं आपको बता देता हूँ ऐसे ही। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, देखिए जो मैंने इसी चैनल पे आपका स्टैटिक जीके का पहला video बनाया था इंडिया के बारे में, ठीक है, उसमें मैंने आपको बताया था ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया के आठ स्टेट से होकर जाती है। कौन कौन से हैं वो? गुजरात, राजस्थान, उस मैंने बताया था मैप के माध्यम से, ठीक है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो देखिए इसमें क्या क्या मैंने जो बोले उसमें क्या क्या आपको सुनाई दिया, ना आपको ये सुनाई दिया ना आपको ये सुनाई दिया, यानी कि इसका आंसर या तो त्रिपुरा होगा या मिजोरम होगा। अब आपको मैंने मैप बताया था, अगर आपको मैप में थोड़ा सा भी याद है तो जो मिजोरम था बिल्कुल लास्ट पॉइंट पे था, जो नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट होता है यहाँ पे, यहाँ पे था मिजोरम, ठीक है। मिजोरम के इस तरफ क्या आ जाता है, म्यांमार आ जाता है जो यहाँ पे होता है, और यहाँ कहीं था बांग्लादेश। यानी कि जो मिजोरम है, ये मिजोरम एक ऐसा स्टेट है जो इस तरफ से म्यांमार से टच करता है और इस तरफ से बांग्लादेश से टच करता है। तो इस क्वेश्चन से हम लोग इसका अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है, कौन सा मिजोरम इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि मिजोरम इनमें से क्या है कि जो अपना किस किस से बांग्लादेश और म्यांमार दोनों से टच करता है, और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से पास होती है। बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज हो गए होंगे मणिपुर और नागालैंड में, क्योंकि, क्योंकि ये एक साथ ही है यहाँ पे, लेकिन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इनसे होते हुए नहीं जाती। कहाँ से जाती है? मिजोरम से, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाना था, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं। M wants to visit a place in a union territory which is located at 34 degree north and 77 degree east. Which one of the following UT must he has planned to visit? ये बोल रहा है कि M जो है एक, देखिए फिर से सिविल सर्विसेज के पैटर्न में क्वेश्चन दे दिया है। M जो है एक प्लेस विजिट करना चाहता है, वो है यूनियन टेरिटरी है वो प्लेस। तो वो प्लेस है उसका इसने अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार बता दिया कि वो क्या है, 34 नॉर्थ 77 ईस्ट है। देखिए उसका विस्तार उसने बता दिया है, तो बोल रहा है कि इनमें से कौन सा है। 34 नॉर्थ, इसको मैंने अगर पूरी दुनिया को मैंने ऐसे बांट दिया तो ये होता है हमारा जीरो डिग्री इक्वेटर। नॉर्थ की बात कर रहा है तो नॉर्थ यहाँ से ऊपर जाएगा, यानी कि 34 नॉर्थ यहाँ कहीं होगा, है ना। और 77 ईस्ट की बात कर रहा है, अगर हम इसको मानते हैं जो हमारा देशांतर रेखा होती है लॉन्गिट्यूड, इस तरफ होता है आपका ईस्ट, इस तरफ होता है आपका, सॉरी इस तरफ, हाँ इस तरफ होता है आपका वेस्ट, इस तरफ होता है आपका ईस्ट। तो ये ईस्ट है और ये नॉर्थ है, यानी कि ये लाइन वो होगी, है ना, ये ईस्ट हो जाएगी, ये ऊपर से नॉर्थ हो जाएगी। इस लाइन पे कहीं ये पॉइंट लाई करता होगा 34 degree north and 77 degree east. और हमें पता है कि यहाँ कहीं हमारा भारत भी है, है ना, तो ये भारत के ही है। और अगर आप इसका आंसर नहीं भी जानते थे तो आप कैसे अंदाजा लगा सकते थे? भारत, भारत में कर्क रेखा होती है, है ना, कर्क रेखा यहाँ से जो निकलती है, कर्क रेखा क्या है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ है, है ना, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ है। अगर ये 34 डिग्री नॉर्थ है तो ऑब्वियस सी बात है कि 34 कहाँ होगा, इससे ऊपर ही तो होगा, इससे नीचे तो होगा नहीं, क्योंकि जीरो से बढ़ते हुए आया ना ऊपर, जीरो वन टू थ्री ऐसे करते हुए साढ़े तेईस आया है। 34 कहाँ होगा, इसके ऊपर होगा, जाहिर सी बात है। यानी कि कर्क रेखा के ऊपर वाला जो भी इनमें से प्लेस होगा वो इसका आंसर हो जाना था। क्या लद्दाख है, देखते हैं कि नहीं है। पुदुचेरी है क्या, पुदुचेरी तो यहाँ है तो पुदुचेरी नहीं हो सकता। लक्षद्वीप भी नहीं हो सकता, ये भी नीचे है। अंडमान निकोबार भी नीचे है, है ना। तो एक ही आंसर पॉसिबल था, क्या था, लद्दाख। अगर आपको इनका अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार नहीं भी पता है तब भी आप इसका आंसर लगा सकते थे। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री है तो इसका मतलब लद्दाख ही होगा ऊपर, है ना, ये बाकी तो सब नीचे की तरफ है, 34 ऊपर होना चाहिए। आपको ये बताना है कि अंडमान निकोबार, यहाँ है ना अंडमान निकोबार, तो अंडमान निकोबार के बीच में कौन सा चैनल आता है, कितने डिग्री चैनल आता है, ठीक है, बता देता हूँ। 10 डिग्री चैनल इन दोनों के बीच आता है। यहाँ है 10 डिग्री, उसके बाद 23 डिग्री एंड हाफ यहाँ आ गया, 34 डिग्री ऊपर आ जाएगा, है ना। समझ गए होंगे इसको, बहुत ईजी था। आगे बढ़ते हैं। Consider the following statement with respect to adolescent population of India according to 2021 census. Adolescent population comprises half the population of the country. The group is regarded as youthful population with high potential. In this group, there are greater number of females than males. ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको मैं अभी नहीं कर पाया एनालिसिस इसका, ठीक है, इसका एग्जैक्ट आंसर मुझे नहीं पता, तो अगले वीडियो में आके इसको बता दूंगा, ठीक है। हम बढ़ते सीधे आगे की तरफ, इसको मैं अगले वीडियो में बता दूंगा आपको। तो in a discussion, M from Arunachal Pradesh, J from Assam, N from Meghalaya and S from Nagaland are claiming that as per census 21, मतलब 2011, their state has the maximum density of population. Identify the person making the correct claim. हमें ये बताना है, एक डिस्कशन हो रहा है कुछ लोगों के बीच, एम जे एन और कौन है, एस है, ये कुछ क्लेम करते हैं कि हमारी डेंसिटी सबसे ज़्यादा है। आपको पता है कि सेंसस लास्ट टाइम 2011 में हुआ था, उसके बाद तो 2021 में हो नहीं पाया अभी कोविड की वजह से। तो ये पूछते हैं कि 2011 के सेंसस के आधार पे इन चारों में से कौन सा राज्य है जिसकी सबसे ज़्यादा डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी है। इजी लैंग्वेज में करें तो यही बोल रहा है, ठीक है, ये बोल रहा है कि इनमें से कौन सा व्यक्ति क्लेम कर रहा है कि मेरे राज्य में सबसे ज़्यादा डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी है। इसका डायरेक्ट आंसर था, कोई ज़्यादा सोचना नहीं था आपको। आपको पता होगा ये चारों के चारों जो स्टेट है वो नॉर्थ ईस्ट के हैं, है ना, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं। और बहुत ही फेमस इसका आंसर है कि नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज़्यादा डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी किसकी है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी आसाम की है। तो डायरेक्ट आंसर ये क्वेश्चन ये पूछ रहा था आसाम कौन है, जे, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, जे, ठीक है। आसाम, ये तो स्टैटिक जीके का एक क्वेश्चन है कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ की है, आसाम की है। 300 एंड समथिंग है, 300 कुछ है, तो मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा। तो आसाम इसका आंसर। पॉपुलेशन डेंसिटी मतलब क्या है कि एक वर्ग किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं, ठीक है, मान लीजिए ये एक, एक पॉइंट ले लिया, एक सेंटर ले लिया, इससे एक किलोमीटर ऊपर, एक किलोमीटर नीचे, एक किलोमीटर ईस्ट, एक किलोमीटर वेस्ट, ठीक है, इस एरिया में कितने लोग रहते हैं, this is called population density, जनसंख्या घनत्व। इसमें जितने भी लोग रहते होंगे उसी से मतलब, यानी कि इतने एरिया में आसाम में 300 समथिंग लोग रहते हैं, ये इसका मतलब है। और बाकी अरुणाचल प्रदेश में तो डबल डिजिट में ही है, एग्जैक्टली तो मेरे को याद नहीं है, तो आसाम इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Which of the following statements is या are correct with respect to time zone in India, there is one, हमें बताना है कि टाइम जोन के संबंध में इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है या कितने स्टेटमेंट करेक्ट है। There is one standard time for the whole country, हमारे देश पे पूरे कंट्री के लिए एक ही स्टैंडर्ड टाइम लाइन है, हमें ये बताना है। Andaman and Nicobar islands and Lakshadweep islands have different time zones. Andaman and Nicobar islands और Lakshadweep islands have different time zones, हमें ये बताना है। और तीसरा हमें पूछ बताता है Indian standard time is five and half hours behind GMT, यानी ग्रीनविच मीन टाइम। तो देखिए पहले के जो दो स्टेटमेंट है इनसे आप आंसर का अंदाजा लगा लोगे, क्योंकि ये बोल रहा है कि पहला स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि पूरी कंट्री के लिए एक स्टैंडर्ड टाइमलाइन है, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप के लिए अलग-अलग टाइम जोन है। क्या ये दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी दिख रहे हैं आपको, विरोधाभासी दिख रहे हैं कि यहाँ बोल रहा है कि दोनों के लिए एक है, यहाँ बोल रहा है दोनों के लिए अलग-अलग है, यानी कि वो ऑप्शन हटा दो जहाँ पे दोनों एक साथ दिख रहे हैं, ये गलत हो जाएगा, है ना। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। There is one standard time, सबको पता है कि हमारे पूरे भारत में एक ही स्टैंडर्ड टाइमलाइन है जहां से हमारा टाइम डिसाइड होता है। कौन सी है, मैंने आपको पढ़ाया था जब हम स्टैटिक जीके का पार्ट कर रहे थे, इंडिया पढ़ रहे थे, उसमें मैंने आपको बताया था कि इंडिया से जो स्टैंडर्ड टाइमलाइन है वो कौन सी है, कौन सी है वो। अगर आपने पढ़ा होगा तो आपने क्वेश्चन सही कर लिया होगा। साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट है ना, यही तो है स्टैंडर्ड टाइमलाइन है। कहाँ से होते हुए जाती है, भारत के पांच राज्यों से होकर जाती है। इलाहाबाद के नैनी सैनी में इसका पॉइंट है एक, ठीक है। इलाहाबाद इंडिया के पांच राज्य, कौन कौन से पांच राज्य हैं कमेंट सेक्शन में आप बताओगे, बहुत अच्छे से रटा दिया था आपको ये नाम, पांच स्टेट ये हो जाते हैं। तो ये तो सही है, यानी कि वो ऑप्शन सही हो जाएगा जहां पे ऑप्शन नंबर ए दिखा रहा होगा, मतलब पहला स्टेटमेंट तो सही है, यानी कि या तो ये सही होगा या तो ये सही होगा, देखते हैं कौन सा सही है, यानी कि केवल ये तो सही है नहीं। अंडमान निकोबार और आइलैंड इसके अलग अलग होंगे, ये भी नहीं पॉसिबल है क्योंकि हम बोल रहे जब एक है तो सेकंड तो गलत हो गया। Indian standard time is five and half hours behind GMT, ये भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, जीएमटी पढ़ाया था आपको जब हम पढ़ रहे थे, आ, क्या पढ़ रहे थे, लॉन्गिट्यूड पढ़ रहे थे, मैंने आपको बताया था कि लॉन्गिट्यूड के लिए जीरो डिग्री डिसाइड करना कोई मतलब ऐसा कोई एग्जैक्ट चीज नहीं थी जिसके लिए हम डिसाइड कर पाते कि जीरो डिग्री कौन सी मानी जाएगी। तो पूरे विश्व में देशों के बीच एक जनरल एग्रीमेंट था, एक अंडरस्टैंडिंग थी कि हम जीरो डिग्री लाइन उसको मान लेंगे जो लंदन के ग्रीनविच से होते हुए जा रही है, है ना, जो लंदन के ग्रीनविच से होते हुए जा रही है उसको क्या माना गया था, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड माना गया था।
कोई लॉजिक नहीं था इसके पीछे, केवल एक जनरल अंडरस्टैंडिंग थी उनके बीच में। तो जीरो डिग्री कहाँ से मानी गई? लंदन से, है ना। और कहाँ पे था लंदन में, कहाँ से मा-, मानी गई थी? राव। मैंने आपको बताया था राव। राव क्या होता है? रॉयल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी। यहाँ से जो होकर जा रही थी लाइन, उसको बोला गया था जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड। तो हमने क्या देखा था? अब देखिए अमेरिका, सॉरी किसकी बात है, ग्रीनविच, लंदन की बात चल रही है। लंदन हमारे कहाँ है? भारत के संदर्भ में ब्रिटेन की साइड है ना इस तरफ। तो अगर लंदन यहाँ है तो भारत यहाँ कहीं है, है ना, भारत यहाँ कहीं है। तो हम अगर ईस्ट की तरफ आते हैं तो ईस्ट की तरफ आने पे टाइम क्या हो जाता है? एडवांस हो जाते हैं, यानी कि हम बिहाइंड नहीं होंगे, हम क्या होंगे, इतने आवर्स आगे होते हैं। हमेशा हम ग्रीनविच टाइम से क्या चलते हैं, आगे चलते हैं। अगर हम इस लंदन से पीछे की तरफ जाएंगे वेस्ट की साइड, तो यहाँ टाइम पीछे चल रहा होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ टाइम एडवांस हो रहा होगा ईस्ट की साइड आने पर। तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, है ना। बहुत ईजी सा था, मैं तो डीप में बता रहा हूँ, लेकिन है ईजी सा। D had recently visited, visited Khardungla, Nubra Valley and several Buddhist monasteries. Which of the following states or UT had she visited? D एक लड़की है जो इन इन जगहों पे गई है, तो ये बोलना चाह रहे हैं कि कौन से, कितने चालाकी से क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, लेकिन बहुत इजी सा था। भले ही आपको ये ना पता हो, ये ना पता हो, लेकिन आप ये अंदाजा लगा सकते हो कि नुब्रा वैली कहाँ है। नुब्रा वैली आपको पता है कहाँ है, लद्दाख में है, तो एक ही ऑप्शन इसका हो जाएगा क्या, लद्दाख। लद्दाख में क्या है, खरदुंगला पास है, है ना। ऊपर जम्मू कश्मीर लद्दाख में कौन कौन से अपने पास पड़े हुए हैं, बुर्जिला, जोजिला, ये सब कुछ ऊपर है ना। खरदुंगला हो गया, ये सब ऊपर होते हैं हमारे। उत्तराखंड की बात करें, धर्मा, नीति, माना, ये सारे के पास, सारे के साथ धर्मा है, ठीक है, धर्मा हो गया, नीति है, माना है, और क्या है, लिपुलेख पास हो गया, जहाँ पे अभी काला पानी जो नेपाल के साथ विवाद चल रहा था हमारा, लिपुलेख हो गया, काला पानी भी हमारे इधर पिथौरागढ़ की साइड है, है ना। तो ये सब है। ये क्या है, यहाँ पे नाथुला पास आपको पता होगा सिक्किम में है एक, लद्दाख लद्दाख की तो बात हम कर ही रहे हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें हो जाती है। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, लद्दाख, है ना, लद्दाख हो जाएगा। अगर लद्दाख और जम्मू कश्मीर को अलग नहीं किया गया होता तो यहाँ पे जे एंड के दिया गया होता, तो इसका आंसर क्या हो जाता है फिर, जे एंड के हो जाता। लेकिन अब क्या हो जाएगा, लद्दाख। आपको पता है लद्दाख में बुद्धिस्ट लोग ज़्यादा रहते हैं, ठीक है, तो ये आंसर हो जाएगा। इजी सा था। आगे बढ़ते हैं, which of the following states receives rainfall from both Arabian Sea branch and the Bay of Bengal branch. मैं यहाँ पे चाहता था कि आपको मैप दिखाऊं, लेकिन अब मैप मेरे पास है नहीं अभी। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है वैसे कि ये बोल रहे हैं कि इन चारों में से वो कौन सा स्टेट है जहाँ पे अरेबियन सी ब्रांच और बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो भारत की में है, दोनों जगह से मतलब, अ, बारिश पड़ती है यहाँ पे मानसून के टाइम पे। देखो मैं आपको ऐसे बता देता हूँ, अंदाजा लगा लेना आप, अब मैप नहीं है मेरे पे अभी। ये हमारा भारत है, एक जून को क्या आता है, एक जून के आसपास मानसून एंटर करता है। कहाँ से करता है, यहाँ से करता है। अब यहाँ से करने का मतलब ये थोड़ी कि केवल यहाँ से करेगा, इस तरीके से करेगा ना, ऐसे करके करेगा एंटर, इस तरीके से, है ना, ये ऐसे ऐसे करके करेगा एंटर। तो क्या है, बे ऑफ बंगाल कहाँ है हमारी, बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी की बात कर रहे हैं। देखिए बे ऑफ बंगाल इस तरफ है, अरेबियन सी इस तरफ है। तो ये बोल रहा है कि वो कौन सी जगह है जहाँ पे इन चारों में से दोनों की ब्रांच से होगा। देखो अब जैसे एक मानसून तो ये गया यहाँ से, एक शाखा यहाँ चली गई, एक शाखा हमारी ऐसे करके आती है। अब ऐसे करके आती है तो शाखा ऐसे करके आएगी ना पूरी। अब शाखा का मतलब ये थोड़े कि एक ही चीज़ है, तो पूरा हवा ऐसे करके निकलती है, तो यहाँ से आएगी इस तरीके से, है ना। तो जब इस तरीके से आती है हमारी, तो एक ब्रांच जो यहाँ वाली ब्रांच है हमारे अरेबियन सी वाली, वो क्या करती है, यहाँ से इस तरीके से होते हुए निकल जाती है, ऐसे करके जाती है, ऐसे जाती है, ऐसे जाती है, तो ऐसे करके निकलती है। लेकिन जो हमारी यहाँ वाली है, जब वो यहाँ से इस तरफ आती है ना, ये नॉर्थ ईस्ट हमारा यहाँ मान लो ऐसे करके है, जब वो इस तरीके से यहाँ आती है इस तरीके से, तो आपको पता है यहाँ पे क्या है, गारो खासी और जयंता जयंतिया तीन पहाड़ी हैं, और पहाड़ी के साथ साथ वो तीन ट्राइब्स भी हैं वहाँ पे, ठीक है। तो गारो खासी जयंतिया वो किस तरीके से, देखो इस तरीके से हैं यू आकार में, ये गारो, ये खासी, ये जयंतिया, गारो खासी जयंतिया ऐसे करके हैं। जब ये मानसून की जो विंड्स हैं जब यहाँ से आती हैं, जब ये मानसून की विंड्स यहाँ से आती हैं यहाँ पे, जब ये गारो खासी जयंती से टकराती है ना यहाँ पे इन तीनों पहाड़ियों से, ऐसे घूमने लगती है यहाँ पे, क्योंकि इस तरीके से ना यहाँ पे यू यू शेप बनाती है, तो ऐसे टकराती यहीं पे घूम जाते हैं इस तरीके से, घूमते घूमते ऐसा फोर्स लगता है कि यहाँ आ जाती है इस तरीके से, है ना। तो यहाँ से घूम के जो ये बे ऑफ बंगाल वाली ब्रांच है यहाँ आ जाती है, और यहाँ से कौन सी ब्रांच, अरेबियन सी की ब्रांच आती है। तो एक प्लेस यहाँ पे ऐसा है जहाँ पे ये वाली ब्रांच और ये वाली ब्रांच दोनों आके मिल जाती है। देखिए तमिलनाडु क्या यहाँ पे, तमिलनाडु तो यहाँ है, तो यहाँ तो बे बे ऑफ बंगाल वाली ब्रांच आती नहीं है। मेघालय में तो अरेबियन सी की ब्रांच आती ही नहीं है। महाराष्ट्र में तो बे ऑफ बंगाल की ब्रांच आती नहीं है। तो यहाँ पे जो प्लेस है ना, उस प्लेस में ये दोनों ब्रांच मिल जाती है। कौन सा प्लेस है? ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। पंजाब एक ऐसी, पंजाब और बाकी तो यहाँ पे गैंजेटिक प्लेन है, गंगा का मैदान है, यहाँ पे ये दोनों ब्रांच मिल जाती हैं। क्यों मिलती हैं? यहाँ पे जो बे ऑफ बंगाल की ब्रांच है टकरा करके ऐसे निकलती है, और यहाँ से आने वाली ब्रांच ऐसे निकलती है, तो यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे कौन सा प्लेस है? पंजाब और गैंजेटिक प्लेन्स। तो आंसर क्या हो जाएगा? पंजाब। आई होप कि आपको ये समझ आया हो, ठीक है। Who among the following will be at more risk with respect to the earthquake hazard zone specified by the Geological Survey of India. Geological Survey of India के द्वारा इन चारों में से वो कौन सा प्लेस है जो मोस्ट अर्थक्वेक हैजार्ड जोन है, जहां पे भूकंप आने की संभावना सबसे ज्यादा है, वो कौन सा है? फिर से मैप की कमी है, मैंने मैप लिया तो था लेकिन पता नहीं कहाँ चले गया वो, है ना। तो कौन सा, देखिए वो वाला प्लेस होगा, जाहिर सी बात है जो हिमालय के आसपास रहेगा, पहाड़ों के आसपास रहेगा, अधिकतर वही प्लेस ज़्यादा रिस्की रहते हैं, अंदाजा आप लगा सकते थे। सिकंदराबाद कहाँ पे है? सिकंदराबाद आपका तेलंगाना में है, तो वहाँ पे तो ये नहीं है। तेलंगाना कहाँ पे, जैसे ये है ना, यहाँ पे आंध्र प्रदेश था, यहाँ पे तेलंगाना है। ये भूकंप के लिए उतना ज़्यादा वल्नरेबल नहीं है। इंदौर की बात करेंगे, इंदौर यहाँ पे है तो यहाँ पे भी उतना ज़्यादा, मध्य प्रदेश में इंदौर है। एक लेटेस्ट न्यूज़ है कि इंदौर को फिर से हमारी जो इंडिया है उसकी क्लीनेस्ट सिटी का दर्जा दे दिया गया है इंदौर को, ठीक है। तो इंदौर भी नहीं होता है। उसके बाद अब भुवनेश्वर, आपको पता है भुवनेश्वर कहाँ है? यहाँ उड़ीसा में।
ये अर्थक्वेक के लिए नहीं है, बल्कि यहाँ पे चक्रवात बहुत ज़्यादा आते हैं जब मानसून का रिटर्न होता है तब, ठीक है। एक तो मानसून जाता है यहाँ से, जब मानसून रिटर्न होता है नवंबर दिसंबर में, तब यहाँ पे क्या आते हैं, चक्रवात बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ ये लैंड के थ्रू आ रही होती है हवाएं, यहाँ से इनको पानी नहीं मिलता है। जब पानी नहीं मिलता तो यहाँ पे टकराने के बाद ये बारिश नहीं कराते हैं, बल्कि क्या कराना शुरू कर देते हैं, यहाँ पे घूम जाते हैं बहुत ज़्यादा और यहाँ पे चक्रवात वगैरह आते हैं। आपने सुना होगा ना, उड़ीसा में बहुत ज़्यादा चक्रवात आते हैं, क्यों? इसलिए आते हैं। और नीचे वाले इलाके में उड़ीसा के क्या हो जाता है, यहाँ पे बारिश पड़ती है, क्योंकि जो इंडिया है यहाँ पे, मैं ईस्टर्न कोस्ट दिखा रहा हूँ कुछ इस तरीके से, इस तरीके से है ईस्टर्न कोस्ट यहाँ पे। तो यहाँ से जो ब्रांच आते हैं, यहाँ से थोड़ा बहुत पानी उसको मिलता है, ठीक है, यहाँ से जो आती है यहाँ से पानी नहीं मिलता है, तो नीचे वाले हिस्से में बारिश करा देती है पानी की वजह से, लेकिन ऊपर वाले हिस्से में पानी ना मिलने की वजह से बारिश नहीं करा पाती है। तो I hope ये आपको समझ आ रहा होगा। तो ये तीन इसके आंसर नहीं होंगे, क्यों नहीं होंगे? क्योंकि ये नहीं है। देखिए पिथौरागढ़ जो है ना, पिथौरागढ़ में मालती एक जगह है, ये उत्तराखंड में है, आपको पता होगा। उत्तराखंड में हिमालयाज के करीब है उत्तराखंड, और हिमालयाज के पास में जो होगा वहाँ पे भूकंप ज़्यादा आते हैं। तो जाहिर सी बात है इसका आंसर क्या हो जाएगा, पिथौरागढ़। रेड जोन में ये है, ठीक है, सबसे ज़्यादा भूकंप यहाँ आएंगे ऐसा बताया जाता है। पिथौरागढ़ कहाँ है? रेड जोन में। आगे बढ़ते हैं। The government wants to prepare a plan for drought prone areas of the country. Monsoon वाले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, देखिए मानसून चैप्टर को आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। यूट्यूब पे आपको मैं मानसून पढ़ा दूंगा, बहुत बढ़िया तरीके से आपको पढ़ाऊंगा, दो या तीन लेक्चर्स में, शायद आपको वैसे कभी नहीं पढ़ाया गया होगा। The government wants to prepare a plan for drought prone areas of the country. Government जो ड्रॉट प्रोन एरियाज है ना, सूखा संभावित क्षेत्र हैं, उनके लिए एक प्लान कर रही है, ठीक है। तो which one of the following regions will be predominantly focus, तो इनमें से वो कौन सा एरिया जिसको ज्यादा से ज्यादा फोकस पर रखा जाएगा। इसका मतलब ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा एरिया है जहाँ सूखा ज्यादा पड़ने की संभावनाएं हैं। तो देखिए फिर से वही आ जाता है, मैं आपको फिर से लेके चलता हूँ इंडिया के इस वाले हिस्से पे। यहाँ पे आपका क्या है, गुजरात है, इस तरीके से गुजरात है यहाँ पे, है ना। तो देखिए गैंजेटिक प्लेन्स में क्या सूखा पड़ सकता है? कभी नहीं, वहां तो गंगा है, यमुना है, तो यहाँ तो सूखा पड़ने की बात ही नहीं है। बारिश भी बराबर होती है, दो दो प्रांत से बारिश होती है, अभी बताया था मैंने। नॉर्थ ईस्ट एरिया में कभी नहीं होता, यहाँ तो आपको सबसे ज़्यादा बारिश देखने को मिली जाती है। अभी मैंने बताया था ना गारो खासी जयंती, बहुत तगड़ी बारिश यहाँ होती है। इन्हीं के बीच में है आपका मौसिनराम, ठीक है। और उसके बाद Kutch, sorry north eastern region हो गया, गैंजेटिक प्लेन्स, कोस्टल आंध्र प्रदेश, अब यहाँ पे भी उतना वो नहीं रहता, मतलब कोस्टल आंध्र प्रदेश में क्या होता है, बारिश हो ही जाती है। मैंने बताया जब लौटता हुआ मानसून आता है तो यहाँ बारिश होती है, क्योंकि ये अंदर की तरफ है, पानी लेके आता है और यहाँ बारिश हो जाती है। लेकिन जो आपका कच्छ का रीजन है, देखिए कच्छ के रीजन में भी कुछ लोग समझेंगे कि बारिश हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों? यहाँ से जो ब्रांच जारी होती है, ठीक है, ये गुजरात है, गुजरात में कच्छ है, लेकिन कच्छ है यहाँ पे, ये गुजरात का ऊपर वाला हिस्सा है, ऊपर वाले हिस्से के भी ऊपर वाले हिस्से में कच्छ है, ये वाला एरिया कच्छ है। यहाँ से बारिश जाती है, यहाँ बारिश करा देती है। फिर उसके बाद जो यहाँ से जाती है ना, यहाँ पे कुछ छोटे मोटे पहाड़ टाइप के हैं, तो इसके इस तरफ बारिश करा देते हैं, ऊपर की तरफ बारिश नहीं करा पाते हैं, ठीक है। इस पहाड़ इनकी वजह से वो यहाँ बारिश कराते हैं, ऊपर की तरफ बारिश नहीं कराते हैं, जिसकी वजह से कच्छ में पानी नहीं पहुंच पाता है और कच्छ वहाँ सूखे में आ जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ से जाने वाले मानसून में उतना पानी रह नहीं जाता है और जो बचा खुचा पानी होता है वो इसी तरह बारिश करा देता है यहाँ पे, ऊपर की तरफ बारिश नहीं कराता है। और कच्छ पड़ता है ऊपर की साइड, इसीलिए कच्छ में क्या है, सूखा पड़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर क्या था, कच्छ रीजन, आपको वैसे भी पता होगा ये तो। आगे है four person are travelling to different states of India, चार लोग अलग अलग स्टेट्स में जा रहे हैं। To whom you will advise to protect one self from blizzard, किसको आप एडवाइस करोगे कि वो ब्लिजार्ड से अपने आप को प्रोटेक्ट करे। ब्लिजार्ड्स क्या होता है, बर्फीली हवाएं, जहाँ पे हिम के बर्फ के साथ साथ हवाएं आती हैं, बर्फीली हवाएं बहुत तेज होती हैं, उनसे खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए एडवाइस किसको दोगे आप? जहाँ हिमालय होगा, जाहिर सी बात है, वही है इसका आंसर सीधा सीधा। The person travelling to Arunachal Pradesh, इस तरफ हिमालय है, आसाम में हिमालय नहीं है। The person travelling to Tripura में भी नहीं है, उड़ीसा में भी नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, बहुत ईजी सा इसका आंसर है। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। Which one of the following states is not prominent for plantation agriculture? Plantation agriculture के लिए कौन सा वो नहीं है, सूटेबल नहीं है। प्लांटेशन क्या होती है, जैसे आपका टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, ये सारी चीज़ें, शुगर केन हो गया, इनमें क्या होता है, पानी चाहिए होता है, लेकिन पानी लगातार चाहिए होता है, लेकिन पानी रुकना नहीं चाहिए। तो इनमें से पानी कहाँ कहाँ ज़्यादा मिलता है, आसाम में बारिश होती है, नागालैंड में बारिश होती है, केरला में बारिश होती है, तो ये तो हो नहीं सकते, है ना। तो इज नॉट प्रोमिनेंट राजस्थान, यहाँ पे बारिश कम होती है, तो यही होगा प्लांटेशन एग्रीकल्चर। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, the distance between which two cities has been reduced by Atal tunnel. Atal tunnel direct answer है जम्मू, सॉरी मनाली और लेह, हिमाचल और जम्मू कश्मीर के बीच में बनाई गई थी, मनाली लेह के बीच इससे रास्ता शॉर्ट हो गया है। किस क्या आंसर हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, which one of the following biosphere reserve comprise islands, estuaries, beaches, coral reef, salt marshes and mangroves. Mangroves देख के आंसर लगा दिया होगा आपने, सुंदरबन जो गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे बीचेस नहीं है। ठीक है, अब मैंग्रोव्स और बीचेस इनमें से कहाँ मिल जाते हैं, गल्फ ऑफ मन्नार में मिल जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, स्टैटिक पार्ट है। बीच मिल जाएंगे आपको यहाँ, कोरल रीफ्स मिल जाएंगे, सॉल्ट मार्शेज यहाँ मिल जाएंगी, जो समुद्र के साथ अगर पानी मिलता है तो यहाँ सॉल्ट पानी होता है, तो वो कहाँ होता है, गल्फ ऑफ मन्नार में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, gulf of Mannar biosphere reserve. Nanda Devi Uttarakhand में, इसका आंसर नहीं हो सकता, नीलगिरी में भी नहीं होता ऐसा, सुंदरबन में बीचेस नहीं है, तो क्या हो जाएगा ये सुंदर, sorry gulf of Mannar. Last के दो तीन question, the extent of damage caused by earthquake is not influenced by, इनमें से क्या है, मतलब caused by earthquake is not influenced by किस, मतलब the extent of damage caused by earthquake is not influenced by earthquake की वजह से, मतलब इनमें से क्या क्या चीज़ इन्फ्लुएंस नहीं होती, किसकी वजह से इन्फ्लुएंस नहीं होता earthquake. Strength of earthquake, population density, यहाँ पे भी अर्थक्वेक आने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। टाइप ऑफ बिल्डिंग से और क्लाइमेट ऑफ द एरिया, देखिए टाइप ऑफ बिल्डिंग, हाँ बिल्कुल अर्थक्वेक आएगा तो कैसी बिल्डिंग बनी है उस हिसाब से भी वहाँ पे डैमेज हो सकता है, तो इसका आंसर नहीं होगा। पॉपुलेशन डेंसिटी के हिसाब से भी खतरा ज़्यादा बढ़ जाता है। स्ट्रेंथ ऑफ अर्थक्वेक तो है ही, इसकी वजह से ही तो हमें खतरा कम है कि ज़्यादा मालूम चलता है। क्लाइमेट का अर्थक्वेक पे कोई डिफरेंस या फर्क नहीं पड़ता है, इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। And avalanche is type of which of the following district, Uttarakhand में एवेलेंस आया था, एवेलेंस मतलब जब ग्लेशियर टूट के गिरने लगता है तो होता है एवेलेंस। ठीक है, तो ये बोल रहा है कि which one of the following disaster कैसा है, क्या वातावरण में होता है वो? वातावरण में नहीं होता है। एक्वेटिक पानी में भी नहीं होता, ग्लेशियर पानी में थोड़ी होता है। बायोलॉजिकल जैविक भी नहीं, टेरेस्ट्रियल यानी कि स्थलीय। ग्लेशियर कहाँ होता है? स्थल में होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? टेरेस्ट्रियल। एवेलेंस क्या होता है? टेरेस्ट्रियल डिजास्टर है। आगे बढ़ते हैं। An infection constantly maintain at a baseline level in geographical area without external input is known as. बहुत ईजी आंसर। एपिडेमिक क्या होता है? पेंडेमिक क्या होता है? विश्व में महामारी फैल जाती है तो पूरे विश्व में फैलती है तो उसको पेंडेमिक बोलते हैं। आउटब्रेक जो अचानक से निकल जाती है, एकदम से आउटब्रेक होता है ना, उसको बोलते हैं आउटब्रेक। एपिडेमिक भी बहुत सारी जगहों पे फैलती है, ठीक है, बहुत सारी जगह पे फैल जाती है जो एपिडेमिक, लेकिन इससे कम स्तर पे रहती है। एंडेमिक क्या होता है? एक स्पेशल ज्योग्राफिकल एरिया होता है, वहीं पे ये टाइम टाइम पे फैलती रहती है और वही ये बोल रहा है। तो इसका आंसर क्या होता है? एंडेमिक। इसको ज़्यादा डीप में बताने की जरूरत नहीं है, ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि आप इन्हीं चीज़ों से जूझ रहे हैं आजकल। Stream and rivers coming from the mountains deposit heavy materials of rocks and boulders in. जो ऊपर से आ रही हैं स्ट्रीम्स एंड रिवर्स, तो वो अपना हैवी मटेरियल्स जो उनके साथ पत्थर वगैरह पत्थर वगैरह हैं, वो कहाँ पे उसको आ, वो कर देती हैं, रोक देती हैं, कहाँ पे आकर के उनको छोड़ती हैं बताना है। खादर बांगर मिट्टी के प्रकार हैं, तो यहाँ पे तो हो नहीं सकता। एलुवियल सॉइल के दो प्रकार हैं, खादर और बांगर। भाबर तराई क्या होता है? जैसे माउंटेन खत्म होता है उसके बाद जो एरिया शुरू होता है जहाँ पे वो अपना बोल्डर्स और पत्थर वगैरह जमा करना शुरू कर देते हैं, उसको बोला जाता है भाबर, ठीक है। और तराई क्या होता है? भाबर जैसे खत्म होता है उसके नीचे का एरिया तराई कहलाता है। तो जाहिर सी बात है भाबर जहाँ पे पत्थर वगैरह जमा होते हैं उस जगह पे आकर के पानी हमें दिखाई नहीं देता है, क्योंकि पानी पत्थर के नीचे घुस जाता है, पत्थर के नीचे चले जाता है तो वहां पे हमें पानी दिखाई नहीं देगा। तो वही ये बोल रहा है, streams and rivers coming from the mountains deposit heavy materials of rocks and boulders in. कहाँ पे इकट्ठा करती हैं उसको? भाबर एरिया में उसको इकट्ठा करती हैं, तराई में नहीं करती। तराई में दोबारा से पानी निकलना शुरू हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका Geography का पार्ट, जो आपका 14 नवंबर को CDS का क्वेश्चन पेपर हम सॉरी पेपर जो हुआ था उसमें Geography का पार्ट था, इसमें 20 क्वेश्चंस आपको देखने को मिले थे, ठीक है। इसमें इंग्लिश का एनालिसिस मैंने करा दिया था तीन पार्ट्स में। उसके बाद विक्रम सर ने पॉलिटी का एनालिसिस कराया था, ये था Geography का, जिसमें आपको डीप एनालिसिस देखने को मिला है। इसी तरीके से जीएस के और पार्ट्स को हम एनालिसिस करेंगे आने वाले वीडियोज में। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए और जुड़े रहिए SSCB के साथ। और डिफेंस रिलेटेड और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एनालिसिस के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।